पूर्या के दालखुला थाना छेतर में डकैतों ने रात के अंधेरे में टांडव मचाया है यहां के सहसरा गाउं में दो परिवारों को निशाना बनाया है और लाकों की संपर्ति पर हाथ साफ किया है इस बीच डकैतों का विरोध करने पर परिवार वालों के साथ जम कर मार पीट की गई इस घटना में दोनों परिवारों के आदे दर्जन लोग जखमी हैं इस घटना से पूरे इलाके में देशत का महौल है असानी लोगों के मताबिक दो दर्जन अपराधियों ने मुहमद इबराहीम और रफीक आलम के घर पर डाका डाला इन लोगों ने घर में घुस कर गरीब एक घंटे तक जम कर लूट पाट की इस बीच नगदी और सोने गहने लूट कर फरार हो गए उदर खबर मिलते ही दालखोला थाना पुलिस गाउं में पहुंची लेकिन खाली हाथ लोट गई डखैतों के हमले में घायल लोगों का किशन गंज में इलाज चल रहा है सार गड़नाटा गड़े छे मुड़ा मुटी सारे हाट्टाए अमरा खावाता करे माने वेस्निस नम्रोमेन मुट्टे ठीकाचे जा सनार पर एमनी उमने बुन्द भुरें एगवार्ट समय तेर फाई एजे काकरवारी इनना नाहिए इवर्याम एशाख इवर्याम स्केव्राइम चिल्लाचलिरस के फाऊनि सूनते भंपर Backgroundmodern Lum हुआ था थी तक बस दचाँ इस दर्ला क्यन साथ्पराद dirigी अट बोचकर फोर कच्छ शियाँ हौ प्रिटार खेंट अब खें भवर रूम्हें आट कर आजाम परचेंटे हैे नहीं कि रसेytt पीक शिया ना हुआ प्रिजुने मुदाओ, नुटवी बारी देमने भांचुर कोरेशे, सोना गोहने जा आचे निये गेशे जिनीश, प्थो, तक तमोर सोना गोल चीलो, और दिदिर दिल चीलो सोनार, चोटो दिदिर सोनार दूल चीलो को तो जन होबे सोना कुलो, होदल? मैं कॉन्सपटल, मुहस्टल, सोना कुलेशे, सजाल चीच दिदिदेशन, चीलो मैं की चुरी बारेचे, होदल का मैं की अच्छा होद बसे निटिर होद Boss सर आमादेर बाड़िते आवतों होचे तीन जोन मा, और छुटो बोन, और जमाई और काकुर बाड़िते आवतों होचे दू जोन जिनना नाम एसके इभ्हें आलो और छले नाम होच्चे MDR मनाला तो वालाकी किशु मने, बंदुक बंदुक नियेस चिलो आजिक आए, बंदुक आए, अचाए, आपन बंदुक दो आमां के जान्त चे आथक कोरे नहीं हो रहा आगे बोलेशिक तुमार मीमनीता स्वडीर ख़राब जाना आझे तुमी चोबीस स्थारीके राण्स लाप तो के तुमी बार इसे चाप तो आम कि अगोना के लिए आते शीन्तु आप्रों के कुछने न वे आती आपते लिएक जने एक जाने जने कहा दोट आ हमादर के आदर खुब कर कॉम संदर कीजींदे भाषेशा या शेये बीहा थैशलो कि आती आपको कर ए दोट ले पर पर दोट सेटेश मोटेश है तो बीनी नал, जुदि नगं फझी मिखशते बाड़ सोनिधु को इताव मेरी. जुदि सेल वां습니다.